यूं जमीन पर बैठकर क्यों आसमान देखता है, पंखों को खोल, जमाना सिर्फ उड़ान देखता है। गुड मॉर्निंग। कहते हैं कि जिंदगी में उत्साह का होना बहुत जरूरी है, वो चाहे जिंदगी जीने के लिए हो या फिर जिंदगी में कुछ भी करने के लिए। कुछ ऐसे ही बातों के साथ, इरादों के साथ आ गई हूं मैं आपकी रेडियो दोस्त ललिता, सुबह की एक्सप्रेस के साथ आप सभी का नंबर वन मॉर्निंग शो लेकर, जिसका नाम है Good Morning Banaras. ट्यून किया है आपने आपकी वाणी आकाशवाणी। कहते हैं वक्त और हालात हमेशा बदलते रहते हैं, लेकिन अच्छे रिश्ते और सच्चे दोस्त कभी नहीं बदलते। जीवन सिर्फ चलते रहने का नाम है। कई गीतकारों ने इसके ऊपर सैकड़ों गीत लिख डाले, जिससे कि लोगों में उत्साह बना रहे। जीवन में खुशी और उत्साह का होना बहुत जरूरी है, और जीवन में उत्साह तभी होगा जब हमारे जीवन में कोई उद्देश्य होगा। उद्देश्य मन मुताबिक और रचनात्मक होना चाहिए, जिससे कि हमारा उद्देश्य पूरा हो जाने पर हम खुशी और उत्साह महसूस करें। यदि इंसान चाहे तो पूरी जिंदगी उत्साह और उमंग में काट सकता है, वरना शिकायतों के लिए तो पूरा जीवन भी कम पड़ जाए। उत्साह और इंसान की उम्र में कोई खास फर्क नहीं होता। इसीलिए कई बार हम देखते हैं कि किसी बुजुर्ग ने ऐसा कारनामा कर दिखाया जो ढलती उम्र में असंभव सा लगता है। जैसे रिटायरमेंट के कुछ सालों बाद ही ज्यादातर लोग बिस्तर पकड़ लेते हैं, घर बैठ के भाई कहीं बाहर नहीं निकलना है। लेकिन उनमें से बहुत से लोग, या कह सकते हैं कुछ एक लोग ऐसे होते हैं जो इस उम्र में पहाड़ चढ़ने जैसा मुश्किल काम को भी अंजाम देते हैं और समाज को नई राह दिखाते हैं। दुखी रहने से जिंदगी में सफलता के रास्ते दिखना बंद हो जाते हैं, क्योंकि उदासी की वजह से नेगेटिविटी हावी हो जाती है। वहीं खुश रहने से जिंदगी में पॉजिटिविटी आती है। जिंदगी मुश्किल नहीं है, बल्कि हम अपनी सोच से इसे मुश्किल या फिर कठिन बनाते हैं। इसीलिए तो कभी जाने माने गीतकार राहत इंदौरी साहब ने भी कहा था, उड़ान तो भरनी है चाहे कई बार गिरना पड़े, सपनों को पूरा करना है, इसके लिए चाहे खुद से भी क्यों ना लड़ना पड़े। सुन रहे हैं आप आपकी वाणी आकाशवाणी। अगर आप उस इंसान को ढूंढ रहे हैं जो आपकी जिंदगी बदल दे, तो यकीन मानिए आपको आईने में खुद को देखने की जरूरत है, क्योंकि जिंदगी आपका बेसब्री से इंतजार कर रही है। तो देर किस बात की, सोचना क्या, गेट रेडी फॉर चेंज।
तो चलिए दोस्तों, अब बढ़ते हैं आगे और आपको बताते हैं कि देश और दुनिया में आज के दिन क्या खास हुआ। वर्ष 1908 में आज ही के दिन कार निर्माता कंपनी फोर्ड ने अपनी बहुचर्चित टी मॉडल की पहली कार बनाई थी। फोर्ड ने इससे पहले B, D, F, K, N R S model launch किए थे। इस कार को मिशिगन के पीकेट एवेन्यू प्लांट पे बनाया गया था। 1 अक्टूबर 1908 को ये कार शोरूम में बिकना शुरू हुई। 20 हार्स पावर के चार सिलेंडर इंजन वाले इस कार की शुरुआती कीमत 850 डॉलर थी। कंपनी का ये मॉडल इतना बिका कि फोर्ड को इसका प्रोडक्शन ज्यादा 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 क्षमता वाली हाईलैंड की एक दूसरी फैक्ट्री में ट्रांसफर करना पड़ा। कंपनी ने प्रोडक्शन में लगने वाले समय को भी कम किया। पहले जहां एक कार को बनाने में 12 घंटे का समय लगता था, वहीं वर्ष 1913 में मात्र डेढ़ घंटे में ही एक कार बनकर तैयार होने लगी। 19 सालों तक लगातार कंपनी ने इसका प्रोडक्शन किया। मई 1927 तक डेढ़ करोड़ टी मॉडल की कारें सड़कों पर दौड़ रही थी। इसे कहते हैं सच्ची लगन और पूरे समर्पण पर मेहनत से किया गया इंसान का कोई भी काम उसे बुलंदी पर जरूर पहुंचा देता है। और दोस्तों, अब वक्त है कि आपको इस देश और दुनिया की खबरों में आगे ले चलें। तो आपको बता दें इस क्रम में कि देश और दुनिया में आज क्या खास हुआ। तो आज ही के दिन वर्ल्ड टूरिज्म डे मनाया जाता है। वर्ष 1970 में 27 सितंबर को यूएन में वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन को मंजूरी दी थी। ये ग्लोबल टूरिज्म के क्षेत्र में बहुत बड़ी उपलब्धि थी। इस दिन को यादगार बनाने के लिए वर्ष 1980 से हर साल पूरी दुनिया में 27 सितंबर को वर्ल्ड टूरिज्म डे मनाया जाता है। इस दिन को मनाने का खास उद्देश्य टूरिज्म के प्रति जागरूकता बढ़ाना है, जिससे कि अंतर्राष्ट्रीय समुदाय को सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक और आर्थिक मूल्य प्रदान किए जा सके। हर साल अलग अलग थीम के साथ इस दिन को मनाया जाता है। कोरोना वायरस की मार जिस सेक्टर पर ज्यादा पड़ी वो है टूरिज्म सेक्टर। दुनिया भर के सभी देशों के आवाजाही पर रोक लगने से इस सेक्टर पर खासा असर हुआ। जैसा कि मैंने बताया कि हर साल इस दिन को मनाने के लिए एक खास थीम होती है, तो इस साल की जो थीम है रीथिंकिंग टूरिज्म, वो है 2022 की थीम। चलिए बढ़ते हैं आगे। आज ही के दिन वर्ष 1905 में महान वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टाइन ने एमसी स्क्वायर का सिद्धांत पेश किया और आज ही के दिन 1871 में सरदार वल्लभ भाई पटेल के बड़े भाई और स्वतंत्रता सेनानी विट्ठल भाई पटेल का जन्म हुआ।
और आज ही के दिन 1825 में इंग्लैंड में स्कॉन्टन डार्लिंगटन लाइन की शुरुआत के साथ दुनिया का पहला सार्वजनिक रेल परिवहन शुरू हुआ। और अब बढ़ते हैं आगे, आपको बताते हैं कि क्या खास हुआ हमारे शहर बनारस में आज। बनारस विश्व की सांस्कृतिक राजधानी है और इसकी प्राचीन धरोहर हमेशा से ही पर्यटकों के आकर्षण का केंद्र रही है। वाराणसी में पर्यटन को बढ़ावा देने और शहर में विदेशी स्थानीय पर्यटकों के लिए वर्तमान में ठहरने की कमी को देखते हुए वाराणसी विकास प्राधिकरण ने गंगा नदी के किनारे रामनगर की ओर टेंट सिटी की परिकल्पना की है। अस्सी घाट के समक्ष स्थित क्षेत्र में टेंट सिटी मानसून के उपरांत संचालित किए जाने का प्रावधान किया जा रहा है। तो भैया तैयार हो जाइए संगम जैसा नजारा हमारे बनारस में देखने के लिए। और आपको बताते हैं आज की दूसरी खबर, अखिल भारतीय बाइक अभियान में शामिल 75 बाइक सवारों के दल का सोमवार को तरना स्थित क्षेत्रीय खेल कार्यालय पर भव्य स्वागत किया गया। हम आपको बता दें कि अमृत महोत्सव के अवसर पर 75 बाइक चालकों का दल भारत के 75 विशिष्ट स्थानों में 21,000 किलोमीटर की यात्रा करेगा। और अब देखते ही देखते वक्त हो गया है मेरा इस प्रोग्राम से चलने का। तो चलते चलते आपसे सिर्फ एक ही बात कहना चाहूंगी, वक्त, हालात, मौसम कैसे भी हो, तू लड़ना सीख, तू चलना सीख, तू आगे बढ़ना सीख। तो अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए। मिलती हूँ आपसे सुबह आठ बजकर तीस मिनट पर मधुरिमा के साथ। फिलहाल सुनते रहिए आपकी वाणी आकाशवाणी और कुछ ही पलों में आप सुनेंगे समाचार प्रभात हमारे दिल्ली केंद्र से। तो अभी बाय बाय।